नमस्कार, आप देख रहे हैं The News आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। चुनाव के ऐलान होते ही यहां आपको बता दें Congress का चरित्र यहां पता चलता दिखाई दे रहा है। बड़ी खबर सामने आई है कर्नाटक से। कर्नाटक के बैंगलोर में Congress की पूर्व नेता Ashwathamma और उनके रिश्तेदार के घर से 42 करोड़ रुपए Income Tax विभाग के अधिकारियों को मिले हैं। बड़ी खबर इस वक्त की, Congress की पूर्व कॉरपोरेटर Ashwathamma और उनके रिश्तेदारों के घर पर यहां पर Income Tax की छापेमारी जारी है और ये कार्रवाई लगातार ताबड़तोड़ तरीके से चल रही है। आपको बता दें आयकर विभाग के अधिकारियों के होश उड़ गए। जब आप भी ये तस्वीरें देखेंगे आपके भी होश उड़ेंगे। ये Congress पार्टी है, ये कर्नाटक की Congress पार्टी है जिसकी पूर्व कॉरपोरेटर के पास और उनके रिश्तेदारों के पास, मतलब खानदान पूरा यहां पर देखिए, यहां पैसों को लेकर, आम जनता के पैसों को लेकर यहां घोटाले कर रही है Congress पार्टी। आपको बता दें जब आयकर विभाग की टीम को यह पता चला कि चुनाव की वजह से अवैध तरीके से धन निकासी की जा रही है, और देखिए लगातार इस पर जानकारी भी सामने आ रही है, अभी विस्तृत जानकारी नहीं आ पाई है सामने, लेकिन जितनी जानकारी मिली है मैं आपको वही बता रही हूं। यहां आयकर विभाग ने पाया कि यहां नोटों के बंडल बेड्स के नीचे कार्टन बॉक्सेस में रखे हुए थे और कॉटन बॉक्स में ये जो रखे हुए पैसे थे, इन पैसों को देखकर, इन नोटों के बंडल को देखकर आयकर विभाग के भी अधिकारी यहां पर उनके होश उड़ गए और उनकी आंखें खुली की खुली रह गई। 42 करोड़ कैश बरामद हुआ है Congress की पूर्व कॉरपोरेटर Ashwathamma और उनके रिश्तेदारों के घर से। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें कि Income Tax को सूत्र बताएं, Income Tax को यह पता चला है कि आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर अवैध तरीके से धन एकत्रित किया जा रहा था और इसी आधार पर Income Tax ने वहां छापेमारी की और संदेह के आधार पर जो छापेमारी की उस पर बहुत बड़ी सक्सेस Income Tax के अधिकारियों को मिली। देखिए दर्शकों, पहले ये सुगबुगाहट तेज थी कि कुछ घोटाला हुआ है, अवैध तरीके से धन एकत्रित किया जा रहा है। देखिए यहाँ पर आगामी विधानसभा चुनाव कई राज्यों में है और उसके बाद लोकसभा चुनाव है, इसी के मद्देनजर Congress पार्टी का ये चरित्र बेनकाब हो रहा है। अब इंतजार है rahul gandhi, सोनिया गांधी और Congress अध्यक्ष mallikarjun kharge, प्रियंका गांधी का, ये चार Congress के स्मार्ट लीडर कह लीजिए जो अभी पूरा बेड़ा संभाले हुए हैं। और आपके हिसाब से भी आपको भी लग रहा होगा कि यही चारों Congress के वो नेता है जिन्हें Congress को बचा कर रखा है। अब देखिए इनको बताना पड़ेगा, rahul gandhi कास्ट सेंसस पर तो जो बोल रहे थे, rahul gandhi कह रहे थे कि इस पर इसका हक है, यहाँ पर जाति का जनगणना होनी चाहिए। इस पर अब rahul gandhi को बोलना पड़ेगा कि क्या जाति का जनगणना के अलग साइड क्या Income Tax की छापेमारी Congress नेता पर हुई और 42 करोड़ रुपए कैश मिले। आपको बता दें कि बेड के भीतर यहां पर कमरे से 42 करोड़ रुपए मिले हैं और तब अधिकारियों ने अपने सर पकड़ लिए कि आखिर इतना कैश कैसे हो सकता है। आपको बता दें कि कैशों को जब्त कर लिया गया है और ताजा अपडेट सामने आ रही है कि अभी भी Congress नेता और उनके रिश्तेदार से पूछताछ की जा रही है।
एक बार आपको वो जगह बता, बता देते हैं कौन सी जगह पर Income Tax पहुंची, अधिकारियों की टीम पहुंची गाड़ियों में भरकर। आपको बता दें बेंगलोर के आरटी नगर इलाके में गुरुवार देर रात ये रेड हुई है, मतलब कल रात रेड हुई है और आज पूछताछ जारी है। आज पूरी विस्तृत जानकारी सामने आ जाएगी कौन से घोटाले किए Congress पार्टी के नेता ने, आखिर ये अवैध धन कहां से कंट्रीब्यूट कराया, कहां से एकत्रित कराया और इतने धन कैसे मिले, कौन-कौन से नेता शामिल हैं। लेकिन यहां पर कर्नाटक Congress बेनकाब होती नजर आ रही है। आपको बता दें कर्नाटक Congress का चरित्र सामने आ गया है। इसी वजह से शायद कर्नाटक में पांच गारंटी को Congress पार्टी नहीं दे पाई, ये जनता कह रही है। जनता का गुस्सा फूट चुका है कि आखिर इसी वजह से आपने गरीबों के हक को मारा, गरीबों ने वोट दे दिया, BJP की सरकार थी, Congress की लेकर आई, गरीब ही जनता जो होती है वो वोट देती है। और देखिए जनता के पैसे तो बेड्स के नीचे रखे हुए मिल रहे हैं, जनता के पैसों से यहाँ पर खूब अपने कामों को निपटाया जा रहा है, कैश भरकर रखा जा रहा है। और देखिए ये है Congress का चरित्र। अब rahul gandhi क्या कहेंगे विधानसभा चुनाव में, अब सोनिया गांधी क्या कहेंगी, खड़गे जी क्या कहेंगे, Congress के तमाम नेता जयराम रमेश और यहाँ पवन खेड़ा जो अभी एक्टिवली नजर आते हैं, क्या बोलेंगे ये सब नेता Congress के। और देखिए अब एक बार फिर से आप यही सुनेंगे दर्शक कि Income Tax, IT और इसके साथ सीबीआई और ईडी, ये सब सब जो है वो बिके हुए हैं। और प्रधानमंत्री दो लोग ऊपर बैठे हुए हैं, ऊपर कौन? Modi और Amit Shah. Modi जी और Amit Shah के नजर पे ये सब हो रहा है। और जितने ऑपोजिशन के नेता हैं, लीडर हैं, उनके घर छापेमारी, यानी कि पैसे भी ऑपोजिशन के लीडर्स के पास से मिल रही है। ऐसा नहीं है कि BJP के सभी नेताओं ने भ्रष्टाचार नहीं किया होगा, देखिए ये मैं बिल्कुल नहीं कह रही हूं, लेकिन फिलहाल जो अलग अलग जगह छापेमारी जारी है उससे यही जाया होती है, यही खबरें सामने आ रही है कि सबसे ज्यादा अत्याचार ऑपोजिशन के लीडर्स कर चुके हैं। आप कर्नाटक चले जाइए, राजस्थान चले जाइए, पश्चिम बंगाल चले जाइए, दिल्ली आ जाइए, चलिए राजधानी दिल्ली ही लौट आइए। राजधानी दिल्ली में तो पता नहीं कितने घोटाले हुए हैं अरविंद केजरीवाल के वजह से। अरविंद केजरीवाल मुखिया है उसमें, शराब घोटाला, और इसी वजह से इनके दो लीडर फंस चुके हैं। अब देखिए सच पूछिए तो आईएनडीआईए गठबंधन के भी होश उड़े, जैसे Income Tax डिपार्टमेंट के अधिकारियों के होश उड़े कि आखिर इतना पैसा क्यों भैया, कहां से इतना पैसा आया। आपको बता दें कि अभी और जगह पर छापेमारी चलेंगे क्योंकि अधिकारियों को ये गुप्त सूचना मिली है कि अभी और गड्डियां बरामद हो सकती हैं। तो Congress के पूर्व नेता के घर मिली नोटों की इतनी गड्डियां कि आयकर विभाग के अधिकारी चौंक गए। यही खबर सुर्खियां छाई हुई है। आयकर विभाग के अधिकारी भी चौंक चुके हैं कि आखिर कार्टन बॉक्स के अंदर नोटों का जो जखीरा है, इतने बंडल हैं, इसका होगा क्या और ये कितने दिनों से ये काम चल रहा है। आपको बता दें कि Income Tax, सीबीआई, ईडी हर जगह एक्टिव हो गई है। 24 चुनाव के मद्देनजर घोटाले बाजों को सरकार नहीं बख्शेगी। Congress के लिए नहीं, ये पूरे सरकार के लिए है। भारत में जितनी सरकारें हैं, जितनी पार्टियां हैं, प्रधानमंत्री ने पहले ही चेताया है कि घोटालेबाज को ये सरकार नहीं बख्शेगी। आपको बता दें कि कई बार प्रधानमंत्री पर ही आरोप लगते हैं कि प्रधानमंत्री जो है ऑपोजिशन लीडर को पूरा जेल में डाल देंगे और खुद राज करेंगे। लेकिन देखिए, ये भारत है, ये अखंड भारत है, यहाँ पर घोटालों के सरताजों को दबोचा जा रहा है और खूब दबोचा जा रहा है। आप देखिए पश्चिम बंगाल, हर जगह Congress के जितने लीडर हैं, या tmc हो, आम आदमी पार्टी हो, मैं ऐसा नहीं कह रही हूं कि BJP के कोई अधिकारी ने ऐसा नहीं किया होगा, लेकिन जब तक खबर सामने नहीं आती तब तक कुछ कैसे कहें। ये तो खबर सामने आ रही है, ये तो पुष्टि हो चुकी है। और आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं नोटों का इतना बंडल, आप जरा सोचिए कि आखिर इतने नोटों के पीछे कितनी जनता है, कितने गरीब जनता के हक को मारा गया, दबोचा गया। और यही वजह है कि कर्नाटक Congress अपने फ्री योजनाओं को शुरू नहीं कर पाई। बोलकर कुछ आई, गरीबों ने वोट दे दिया, बेंगलोर की जनता ने वोट दिया, कर्नाटक की पूरी जनता ने वोट दिया, और वोट देने के बाद Congress पार्टी पलट गई, पलट गई। ना योजना शुरू किया, ना मुफ्त चावल दिया, बसों में भी फ्री टिकट्स नहीं दे पाई। किसी भी योजना में, गृह लक्ष्मी योजना हो जाए, दूध के दाम बढ़ाए गए, ये शायद इन नोटों के बंडल के आधार पर ही गरीबों को उनके अधिकारों से वंचित रखा गया। और यही वजह है कि हर जगह Income Tax और सरकारी एजेंसियां, सीबीआई, ईडीआई सब एक्टिव हो चुकी हैं और कह दिया गया है कि 24 चुनाव के पहले एक एक पैसा घोटाले में किया हुआ सरकार वापस निकालने का बेड़ा उठा चुकी है और इसकी प्रक्रिया लगातार जारी है। और यही वजह है कि अभी लगातार आईएनडीआईए गठबंधन के नेताओं के होश उड़े हुए हैं और ये कह रहे हैं कि ये Modi जी के बदले की कार्रवाई है। भैया, Modi जी जब तक शासन में रहेंगे ऐसे ही ऑपोजिशन के लीडर्स को जेल में डालेंगे और खुद अकेले राज करेंगे। और अपने BJP नेताओं के ऊपर छापेमारी क्यों नहीं होती है? जहां जहां खबर मिलेगी वहां वहां Income Tax, CBI, ED active होगी। और यही वजह है कि ताबड़तोड़ छापेमारी ED, CBI, income tax department की हो रही है। आपको बता दें आगे आगे अधिकारी जो भी जानकारी देंगे हम आपको उससे भी जरूर रूबरू कराएंगे। फिलहाल ये बहुत बड़ी खबर, 42 करोड़ कैश मिले हैं Congress की पूर्व कॉरपोरेटर Ashwathamma और उनके रिश्तेदारों के घर से। बने रहिए, जो भी आपकी राय जरूर रखें। बहुत शुक्रिया।